नमस्कार और आपका स्वागत है इस वीडियो में, जिसमें हम chandrayaan-3 के लाइव अपडेट्स पर चर्चा करेंगे। भारत आज शाम को चंद्रमा की सतह पर vikram lander को उतारने के लिए तैयार है। यह एक ऐतिहासिक उपलब्धि होगी, क्योंकि भारत पहला देश होगा जो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा। chandrayaan-3 लैंड करने वाला है 23 अगस्त 2023 शाम 6:04 के लगभग। बहुत बड़ा दिन है भारत के लिए 23 अगस्त। यह दिन शुभ रहेगा या नहीं रहेगा, इस टाइम सही लैंडिंग हो पाएगी या नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। साइंटिस्ट तो इस पर नजर बनाए हुए हैं, एस्ट्रोलॉजर भी अपनी तरफ से उसे दिन के शुभ मुहूर्त को, उसे दिन के ग्रहों की नक्षत्रों की बहुत गहनता से जांच कर रहे हैं। chandrayaan-3 एक रोवर और एक लैंडर से मिलकर बना है। रोवर चंद्रमा की सतह पर घूमेगा और इसकी तस्वीरें और वीडियो लेगा। लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरेगा और वहां मिट्टी और चट्टानों के नमूने एकत्र करेगा। chandrayaan-3 की सफलता भारत के लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी। यह दिखाएगा कि भारत अंतरिक्ष अन्वेषण में एक प्रमुख खिलाड़ी है। यह भारत को अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में और अधिक अनुसंधान करने के लिए प्रेरित करेगा। आज शाम को छह बजकर चार मिनट से आप chandrayaan-3 के लाइव अपडेट्स देख सकेंगे। ISRO के आधिकारिक वेबसाइट और यूट्यूब चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। अगर chandrayaan-3 सफल होता है तो यह भारत के लिए एक ऐतिहासिक उपलब्धि होगी। यह दिखाएगा कि भारत अंतरिक्ष अन्वेषण में एक प्रमुख खिलाड़ी है। यह भारत को अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में और अधिक अनुसंधान करने के लिए प्रेरित करेगा। आज शाम को लगभग छह बजकर चार मिनट से आप chandrayaan-3 के लाइव अपडेट्स देख सकेंगे। ISRO के आधिकारिक वेबसाइट और यूट्यूब चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। chandrayaan-3 को भेजने का मुख्य उद्देश्य है धरती से आने वाले रेडिएशन का अध्ययन करना, चांद की सतह पर पानी खनिज की खोज करना। दक्षिणी ध्रुव पर chandrayaan-3 को लैंड करने का भी बड़ा कारण है, क्योंकि मिशन chandrayaan-1 ने चांद पर पानी के संकेत दिए थे, इसलिए chandrayaan-3 को दक्षिणी ध्रुव पर लैंड कराना सबसे बड़ी कामयाबी होगी। chandrayaan-3 को 14 दिन का मिशन दिया गया है, क्योंकि 23 अगस्त 2023 से चांद पर दिन की शुरुआत होगी। आपकी जानकारी के लिए बताते चलें कि चांद पर 14 दिन रात और 14 दिन उजाला होता है, यानी चांद पर एक दिन हमारी पृथ्वी के 14 दिन के बराबर होता है। 14 दिन लगातार सूर्य का प्रकाश मिलेगा। chandrayaan के उपकरणों को चलाने के लिए सौर ऊर्जा की जरूरत होगी और 14 दिन तक लगातार उपकरणों को सूर्य का प्रकाश मिलता रहेगा। इसलिए 23 अगस्त खास है लैंडिंग के लिए, और यह उजाला 23 अगस्त से शुरू होगा। उजाले में मिशन को पूरा करने में आसानी होगी, लैंडिंग में मुश्किल है। सिर्फ लैंडर के गति की लैंडर की रफ्तार 2 मीटर प्रति सेकंड लानी होगी। इसमें लगे सोलर पैनल से लैंडर और रोवर को मिलेगी ताकत। chandrayaan-3 चांद से अब सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है। chandrayaan-3 मिशन की सफलता के लिए पूरा भारत प्रार्थना कर रहा है।
मंदिरों में हवन पूजन हो रहा है। सभी chandrayaan-3 मिशन की कामयाबी चाहते हैं। भारत के मंदिरों में लोग पूजा अर्चना कर मिशन की कामयाबी की दुआएं मांग रहे हैं, तो विदेशों में बसे भारतीय भी इस मिशन को लेकर बहुत ही हर्षोल्लास से भरे हुए हैं। आज भारत ही नहीं विश्व भर के लोगों की नजर भारत की ऐतिहासिक कामयाबी पर लगी है। भारत के प्रत्येक व्यक्ति के दिल में दुआएं हैं कि ये मिशन कामयाब हो और हम सभी भारतवासी मिलकर कहे वंदे मातरम, हिंदुस्तान जिंदाबाद। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको ऐसे ही रोचक जानकारी, ऐसे ही रोचक वीडियो देखने को मिलते रहेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। chandrayaan-3 मिशन के लिए शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं अगली ऐसे ही किसी रोचक वीडियो में।